रवास्कार आप देख रहे हल्ला बोला आपके साथ मैं हूँ अंजिनाओं कश्य भारत एक धर निर्पेक्ष देश है यहां हिंदूों के लिए सिविल लौ है तो मुस्लिम के लिए परस्नल लौ हलाकि केंद्र की पहल पर विधी आयोग ने देश में समान नागरिक सहिता यानी युनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने को लेकर राय शुमारी कराई सोला सवाल बनाए और कहा लोग इसे भर कर अपनी राय दे सकते हैं इसी बात से औल इंडिया मुस्लिम परस्नल लौ बोर्ट सकते में हैं सकते में नहीं गुस्से में हैं उन्होंने केंद्र के खिलाफ खुल कर मोचा खोल दिया है कहा है कि ऐसी कोई भी कोशिश देश की अनेकता को खत्रे में डाल देगी यहां तक कह दिया कि हमें जो भी करना होगा हम करेंगे लाग जूतों जिहां आपने सही सुना जो शब्द मैंने कहें लाग जूतों का सहारा लेना पड़ा तो वो भी हम लेंगे आएए आपको सुनाते हैं क्या कुछ आरोग इस प्रेस कांफरेंस में मुस्लिम परसनल लाग बोर्ड की तरफ से लगाए गए है क्या इसे माना जाए कि ट्रिपल तलाक को लेकर एक दबाव बनाए जाना है कि तर सरकार पर यूनिफार्म सिविल कोर्ड के खिलाफ हम अपनी राय जाहिर करेंगे अब उसको आप दबाव समझें मुहबत और प्यार समझें ये लाट जूता समझें शब्द आपने सही सुने हैं ऐसे शब्द कहे गए हैं और ये भी कहा गया है कि प्रधानमंत्री जाएं सरहत तो संभाल नहीं पाते हैं यहाँ पर हस्तक्षेप कर रहे हैं सवाल ये है कि किस तरफ ये पूरी बहस जारी है क्या वाकई सरकार जैसे इनका आरोप है एक समान नागरिकता सहिता यहाँ पर एक यूनिफॉर्म सिविल कोड थोप रही है लोगों पर या फिर जो समविधान की तरफ से अनुछेट चवालीस में कहा गया है कि यही आपका मिशन होना चाहिए उसकी तरफ बढ़ता ये कदम है ये रेपोर्ट फिर चर्चा की शिरुआ पहले सर्जिकल स्ट्राइक पर कॉंग्रिस ने सरकार को खेरा अब विरोत का नया मोर्चा मुस्लिम धर्म गुरूओं और आल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉब बोर्ड ने खोल दिया है मुद्दा ट्रिपल तलाक का है जिसे लागू करने के लिए विधियायोग ने लोगों से राय मांगी है और सवालों की इसी फेहरिस्ट पर आल इंडिया पर्सनल लॉब बोर्ड आग पपुला है तीन तलाक पर सुप्रीम कोट में केंद्र के लपनामे और विधिया आयूक के सूलह सवालों के जबाब में और आल इंडिया पर्सनल लॉब बोर्ड ने दिल्ली में वाखाइदा प्रेस कॉनफरेंस कर उल्टे सरकार को सवालों के कटगरे में खड़ा कर दिया अलग अलग तहजीर के लोग रहते हैं अगर युनिफार्म सिविल कोट होगा तो सबहों को एक रंग में रंगने की कोशिश की जाएगी जो मुल्क के हित में नहीं है ट्रिपल तलाक पर केंदर और ओल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉबोर्ड की दलीलों में बड़ा फर्क है सरकार का कहना है कि ट्रिपल तलाक लेंगिक समानता के खिलाफ है जबकि Muslim Personal Law Board का दावा है कि Muslim समाज में सबसे कम तलाक होते है सरकार के मताबिक धर्म निर्पेक्ष देश में ट्रिपल तलाक विभाजन कारी है Muslim Personal Law Board का कहना है कि इससे भारत की अनेकता वाली प्रकृती नश्ट होगी सरकार की दलील है कि 20 इसलामिक देशों में ट्रिपल तलाक की पध़ती खत्म हो चुकी है जबकि Muslim Personal Law Board का कहना है कि केंदर ने विशेस समुदाय के खिलाफ युद छेड़ दिया है ट्रिपल तलाक के सिस्टम को खत्म करने के लिए सरकार के सिफारिश पर विधी आयोग ने लोगों से राए मांगी है और उसने सोला सवाल पूछे है सरकार की इसी कोशिश के खिलाफ अब Muslim Personal Law Board ने आंदोलन की भी धमकी दी है गुल मिलाकर ट्रिपल तलाक पर रास्ता सरकार और Muslim समुदाय के एक बड़े तबके के बीच आर पार का होने जा रहा है Muslim संगटों ने साफ तोर पर सरकार को चेतावनी दे दी है कि यूनिफॉर्म सिविल कोट के मुद्दे पर अगर सरकार आगे बढ़ेगी तो हर इस तर पर इसका विरोध किया जाएगा साफ है आने वाले दिनों में यूनिफॉर्म सिविल कोट और Personal Law जैसे मुद्दों पर तकरार और बढ़ेगी और देखना यही है कि इस सब पर कोट का भी क्या रूख रहता है कैमरमें धर्मेंडर के साथ एमद अजीम दिल्ली आज तक तो क्या ऐसा धर्म संकट लोक तंत्र में जरूरी नहीं है क्या इससे कमजोर होती है जड़े क्या धर्म को समविधान के उपर माना जा सकता है क्या एक देश एक कानून नहीं होना चाहिए इन्ही सवाल उपर आज हम करेंगे चर्चा काई खास में माने हमारे साथ इस पूरी चर्चा में शामिल होने हैं सबसे पहला आपको पर्चे उन से करा दे सबसे पहले मैं आपके पास एक बार कमाल फारुकी साहब आना चाहती हूँ क्योंकि आप लोगों ने आज जो प्रेस कॉन्फरेंस मुस्लिम परसल लॉबोर्ड की तरफ से किया गया उसमें प्रधारमंत्री को बताया गया कि जाहिए सरहत की तरफ देखिए लाग जूते का सहरा लेना पड़ेगा तो वो भी लेंगे लेकिन आप लोगों को एक बड़ी साजिश दिख रही है कि इस देश में युनिफॉर्म सिविल कोड थोप रही है सरकार डिक्टेटर बन रही है सरकार इसके लिए आप प्रमार दीजे दलील दीजे कि क्यों ऐसा कह रहे है दो वजूहात है देखिए आपने बिल्कुल सही कहा कि ऐसा लग रहा है क्योंकि हम तो शुरू से जनाब प्राइम निस्टर साब की इज़त करते हैं और उनकी इस बात की इज़त करते हैं कि उन्होंने कहा था कि मैं 125 करोर हिंदुस्तानियों का प्राइम निस्टर हूँ जब ये इशू आया और हमने अख़बारात में और बाकी नियूज में सुना कि कोई व्यू लेने वाले हैं सुप्रिम कोर्ट के अंदर और उसके उपर हमारे जज़ महाज देने मतलिके जो पूरा ओर्डर है वो कुछ और था और आखीर के दो पन्नों के अंदर उन्होंने कहा कि मुस्लिम महिलाओं उसके भी साथ ज्यात्ती हो रही है जबकि उनके पास ऐसा कोई प्रोग्राइम वो नहीं था अपना एक वीव बनाने का मंद बना लिया है तो हमने फॉरण मुस्लिम पर्सनल लाओ बोर्ड ने ओनरेबल प्राइम मिनिस्टर को और हमारे जितने भी पांचो गुरूप ऑफ मिनिस्टर को हमने लेटर भेजा कि हम ऐसा लग रहा है कि आप एक वीव लेने वाले हैं तो इससे पहले कि आप अपना वीव लें आप मुस्लिम पर्सनल लाओ बोर्ड जो के मुसलमानों की सबसे बड़ी जमाहत है जो सारे स्कूल अफ तॉट्स को लेती है उसका भी एक पॉइंट ऑफ यू सुन लीजिए आप माने या न माने या आपकी मर्जी है लेकिन क्योंके आप प्राइम निस्टर ने 125 करोड हिंदुस्तानी होगे और हम भी बड़ी दादाज में एक हिंदुस्तानी कम्यूनिटी मुसलमान की हम वोजुद है हमारा पॉइंट अफ यू सुन लीजे तो और अब तर्क नहीं दे रहे हैं आप नहीं आप मैं तर्क भी दूँगा अगर आप ये बताइए आप तो किसनी रोका है तर्क देने से कहानी सुना रहे हैं वहां करते हैं वहां लाक जूते का मतलब बताएए इसदेस में को भारत की संगठान वी और मोधी जी को चुनोती नहीं दे रहे है जब लिए आप सभी लुवार की धंकी दे रहें सई-इस कब आलीस के बास कि किसीनी नहीं दे थी आप मुझे बताएं आप एक मीनिंग बता दिए लात जूते का क्या मीनिंग है आप मेरी बात मुकमल हो जाए वन्ना मैं खामोश हो जाओंगा अपसे कमाल फारुकी साहब आपसे रिक्वेस्ट है सर पांच लोग हैं अगर आप बैग्डराउंड बताने में ज्यादा टाइम ले लेंगे सर्त मैंने आपसे पूछा तरक और दलील बताएं वहां तक पहुचने में सर इतना टाइम लगया प्लीज दो ऐसी दलील बताएं जिसकी वजह से आप कह रहे हैं कि मोदी सरकार साज़िश करी उसके वारशी कांशरमा जी से मैं रिसपॉंस देना चाहत हुँ प्रेजुनिस थे गए हैं लॉग कमिशन का और सुप्रीम कोर्ट का डिरेक्ट कभी लिंक नहीं है वो एक अदालती मामला है जिसमें हमने एफिडेविट फाइल किया है बाकी और लोग भी एफिडेविट फाइल कर रहा है हमारे सामने सुमन जी बैठी मिया है उनका बाकाई मैं उसको कहूंगा मुझे बहुत मजबूरी में इस तरह का सब्द इस्तिमाल करना पड़ रहा है क्योंकि आज की प्रेस कॉंफेंस में ये जो मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है इसको लेकर कोई तर्क देने के लिए इनके पास कोई तर्क नहीं थे जब आप पास तर नहीं होते हैं तो आप कुतरकों का साहरा लेते हैं भारत एक लोक्तंत्र है और यहां पर जो देश है वो कानुन से चलता है संविधान से चलता है अब यह जो आज हम चर्चा अंजना जी अंजना उनका स्यपाद चर्चा क्यों कर रही हैं चर्चा इसलिए कर रही हैं कि कु क्योंकि उनकी मौलिक अधिकारों का अनन हो रहा था इसलिए वह कोट में गई और कोट में उन्होंने याचिका लगाई अब यह मसला सुप्रीम कोट में पहुंच गया है तो इस मसले में जो पार्टियां है एक तुम्हारी जो मुसलिम बेहने जिन्नों अपने अधिकार के ल महलाओं के अधिकारों की बात कर रहे हैं महलाओं के बराबर के अधिकार दिये जाएं महलाओं को प्रताडित करना कौन से समिधान में लिखा हुआ है आप अगर उनके मौलिक अधिकारों का हनन्द करें अगर वो कोट में जाते हैं और कोट मांगता है सरकार से जवाब कि आप अपना जवाब दाखिल करिए और सरकार ने अपना एफिडेविट दाखिल कर दिया कि यह जो आज की जो प्रेस कॉंफेंस है और हमारे मित्र आपके चैनल पर बैठे हैं आप तो पड़े लेखे हैं जराब आपको तो इस देश के मुल्क के जो और मुसलमान लोग हैं उ तो ट्रिपल तलाग को जो इसलामिक कंट्रीज हैं और हम तो सेकुलर कंट्री हैं क्या हम अपने महलाओं के अधिकारों के लिए अगर वो लड़ाई लड़ रही हैं और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है सरकार दखल दे सरकार अपना जवाब पाकिस्तान में नहीं दे सक लेकिन हिंदुस्तान में दे सकते हैं नूर जहां जी आप सबसे पहले एक बेसिक सवाल में आप से पूछना चाहती हूं कि क्या आप इनके साथ हैं इस पैसले में कि इनके साथ ने आप मुस्लिम पर्सल लॉड की तरफ से जो कहा गया है कि यह साजिश है सरकार की यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की आप सेहमत है उससे नई हमारा यह मानना है कि मुस्लिम फैमिली लॉड का कोडिफिकेशन होना चाहिए बार्ट के मुस्लिम अला ऍदुलन até के तरफ से हमारा यह मानना है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड अभी की जरुरत नहीं है फिलहाल जैसे हिंदू मारेज अक्ट है, हिंदू समाज के लिए, क्रिस्टन समाज के लिए अपना परसनल लौ है, पार्सी समाज का भी अपना परसनल लौ है, ठीक उसी तरह मुस्लिम समाज के लिए भी अपना एक कोडिफाइड फैमिली लौ हो, जिसमें औरतों के अधिकार के सरक्षा हो उसमें टिपल तलाप ना हो उसमें हलाला जेसी कोई प्रखाना हो एक बेसिक जवाब मुझे मिल गया मैं आज हमारे लिए वो कानून भी नहीं है क्या दलीले हैं और कैसे सरकार के स्टेप को आप काउंटर करेंगे लौक अमिशन की तरफ से जो सवाल पूछे करें क्या गलत है देखें मैं आपको बता रहा हूं कि यहां सरकार जेंडर जेस्टिस की बात करके जेंडर जेस्टिस के बहाने अपने हिंदुत्वा एजेंडे को लाना चाहती है मेरा सवाल सरकार से ये है आपके चायल के जरीए कि हमारे कॉंस्टूशन में आर्टिकल 39C है जो ये कहता है कि सारी दौलत किसी शथ के पास ना जमा हो जाए मालिया 9000 कॉर्ड लेकर भाग गया बड़े इंडिस्टियलिस 40,000, 50,000 कॉर्ड बैंक्स को देना है ये एक वाइलेशन डिरेक्टिव प्रिंस्पल का आर्टिकल 39C का 39F देख लीजिए हेल्ट हम चायल लेबर में एमेंडमेंट लाते हैं कि अगर कोई सी फैमिली का बिजनस होगा तो बच्चा काम कर सकता है तीसरा हिंडू अंडिवाइड़ फैमिली 1952 से टैक्स रिबेट सिफ हिंडूों को मिल रहा है किसी और को नहीं ये कॉंस्टिशन के फंडमेंटल राइट टू इक्वालिटी राइट टू रिलिजन के खिलाफ है चहुता मेरा पॉइंट ये है कि सरकार जो धोका दे रही है हिंडूस्तान की अवाम को यूनिफार्म सिविल कोर्ट के नाम पर आप देख लीजे कि वेदानता के माइनिंग हम माइनिंग अलाव करते हैं फॉरस्ट में जबके ट्राइबल्स कहते हैं कि ये फॉरस्ट हमारे लिए खुदा है मगर हुकूमत माइनिंग अलाव करती चेटा मेरा पॉइंट में बता रहा हूँ आपको कि कई टेंपल्स और टेंपल्स के ट्रस्ट को एग्जेम्शन मिलता है वहीं पर आप इनको नहीं देते हमारा सवाल ये है कि क्या कॉंस्टूशन में नागा लैंड और मीजोरम को जो प्रोटेक्शन दिया गया है कल्चरल राइट्स का क्या उसको निकाल देंगे आप नागा फ्रेमवर्ग ऑफ एग्रिमेंट आवाम में नहीं लाते है पैंतालीज भी कहता है थर्टी नाइन सी भी कहता है थर्टी नाइन एफ भी कहता है बहुत से डिरेक्टिव प्रिंस्पल्स हैं शराब बन करिये पूरे मुल्क में महात्मा गांदी ने कहा था कि शराब बन करिये वो भी डिरेक्टिव प्रिंस्पल है आप क्यों नहीं लाते डिरेक्टिव प्रिंस्वल उस पर आप क्यों नहीं उसको बनाते लॉग कमिशन के जरीए मोडी सरकार जो एकॉनमी को रिवाइब नहीं कर पा रही है डॉलर सत्तर रुप्य हो चुका है इंडस्टियल ग्रोज नेगेटिव हो चुकी है अनिम्प्लॉयमेंट पांच साल में बढ़ चुका है इसकी नाकामी को छुपाने के लिए हिंदुत्व आजेंडे पर ये सरकार आ चुकी है श्रीकांची छोटा सा जवाब इसका जल्दी से और जिन मुस्लिम बहनों ने कोट में याचिका लगाई है मुझे लगता है कि आप बुद्धुजी भी हैं लेकिन आप इस सब्जेक्ट पर बात नहीं करना चाहते क्योंकि आपके पास कोई तरकी नहीं है इसलिए आप कुतरकों का सहरा ले रहे हैं आप ये बताइए कि इसमें पार्टी मुस्लिम बहने पार्टी है सरकार ने अपना जवाब दिया है क्योंकि सुप्रीम कोट ने सरकार से जवाब मागा है जब दुनिया के तमाम देशों में रिफॉर्म्स लागू होते हैं आपके 22 जो इसलामिक कंट्री हैं वो रिफॉर्म्स लेकर आ रहे हैं ट्रिबल तलाग को उन्होंने समाप्त कर दिया ये तो मैं कहता हूँ कि इस देश के कुछ लोग हैं जिनकी जो मानसिक्ता है गरीब मानसिक्ता के कारण वो किसी रिफॉर्म्स को लागू नहीं होना चाते उसको कहीं नहीं आप रिलीजिन का इंगर देना चाते हैं महिलाओं को हतियार बना कर ये सरकार हिंदोतु का आजेंडा लागू कर रही है इनके आरोप्त में पुरी तरह से खारिज करता हूँ ये क्यों नब पूछा जाए कि आप रिफॉर्म विरोधी है ये निशित रूप से ये महलाओं के जो अथकार हैं उनका ये ब्रोध कर रहे हैं अरे इनको खामुष बिठाइए प्लीज अरे खामुष तो आपको लोगों ने कर दिया अप का दोरा चरित रहा है यहां बात कर रहे हैं उन आर्टिकल इस पर 10 साल आपने क्या किया आप संसत के अंदर क्या करते रहे क्या आपने कमिर आईल गांदी को सुझाप दिया ज्रीकांजे जी जवाब ले यह को डाइवट मद करिये अजिना आप इनको जवाब क्यों नी देने देती हैं सद अजूर बैसी को अब आप सुनिये आपकी अखल में अदाफा करता हूंभी, सुनिये तो धार्मिक बंदन होता है इस तरह के शक्तों का मिस्पेमाल नहीं करता हो एक से प्लीज अप तूटू में में इस डिस्कुसिन को मत ले जाए आप गाली गलोज पर इस चर्चा को मत ले जाए ये मेरा आग रहे आप से प्लीज ये हमारे महलाओं के अधकारों की चर्चा है और आप से प्लीज आप तरकों के साथ अपनी बात कहें ठीक है अरे मेरे भाई जरा सुन तो लो ना उसके बाद अपनी मंतिख को जारी रखो सुन तो लो मुसल्मानों में जब शादी होती है तो कॉइंट ट्रैक होता है हिंदू में जब शादी होती है तो धार्मिक बंदन आप कहते हैं और मैं आपको दो हजार ग्यारा का इसी सरकार का सेंसेस दे रहा हूं कि हमारे मुल्क में बारा मिलियन शादियां दस साल के उमर के लड़कियों क्यों यह जिसमें हिंदूओं के 84% हैं और आप मुझे बताईए क्य आप क्या कर रहे हैं छोड़ दीजिए राहूल गांदी सोनिया गांदी वो तो पावर से जा चुके हैं मैं किसी के गोद में बैठा नहीं हूं जिस तरह आप RSS की पैंट पैंट कर किसी बोद में बैठे हैं हम यहां पार हिंदूर मिसल्मान की चर्चा नहीं कर रहे हैं हम चर्चा कर रहे हैं यहां पर मुस्लिमेलों के जिंगारों की जिनका हनन हो रहा है आप डाइवर्ट क्यों करते हैं चर्चा आप देख रहे हैं हला बोल आपके साथ मैं हूं अंजिना ओमकर्षप और जिस विशे पर हम चर्चा कर रहे हैं वो यह कि क्या देश में एक कानून होना चाहिए क्या वाकई सरकार ठोप रही है यह कानून और युनिफर्म सिविल कोड के जरिये जैसा कि मुस्लिम परसल लौबोर्ड का कहना है दबाने की कोशश कर रही है देश की बहु संस्कृति को या फिर वाकई रिफॉर्म के खिलाफ मुसलिम परसल लौबोर्ड और कई हिंदुत्व का अजेंडा थोप रहे हैं। हिंदुत्व की बात कर रहे हैं। पांच ही ऐसे देशें जिसमें साओधी अरभिया और भारत है जहां पर प्रस्थनल लौ को टैच नहीं किया गया है। 22 मुस्लिम देशों ने परिवर्तित किया है और स्री लंका में 2006 में उन्होंने मेरेज डैवोर्स एक्ट को परिवर्तित किया है। अंतिन सवाल करना चाहता हूँ, आप सर्वोष चिनेले से उपर नहीं है, सर्वोष चिनेले हिंदुत का पार्ट नहीं है और सर्वोष चिनेले को डिग्रेट मत किजिए। जो जेडे अंसारी ने पार्लेमेंट में कहा, जब राजी गांधियों बिल ला रहे थे, कि सर्वोष चिनेले का जज़ इतना छोटा है, कि हमारे मुस्लिम परस्नला पर हमारे सरीयत पर बात नहीं कर सकता है, उसको मत दुरा ये हिंदुस्तान बदल चुका है, आपको मुस जाल देते हैं, गोवा में अगर कोई कैथलिक शादी करता है, तो कैथलिक लाव अपलाई होता है, अगर कोई हिंदु हिंदु लाव के तहथ करता है, तो हिंदु लाव अपलाई होता है, और गोवा में हिंदुों को पॉली लिमिटेड पॉलीगमी की जाज़त है, ये, क् इनकी सरकारे क्या उसको खतम कर देंगे खानों को बता दीजिए हिंदू अंडिवाइड़ फैंली आक्ट के तहट टैक्स रिबेट नाइटीन फिटी टू से मिल रहे है वो मुसलमानों को क्यों नहीं देते आप तीसरी बात 2011 का सेंसस में फिर से दुरा रहा हूँ अपने अगर मुझे प्रोग्राम पे बुलाना है तो मुझे अपनी बात कहने दीजिए अगर मिताक्षरा और दया बागा स्कूल में लौ अफ इनरेटेंस बना सकेंगे आप मेरा और एक पॉइंट यह है कि अगर कोई बुद्धिस्ट अगर कोई बुद्धिस्ट शादी करता है जेन से और सिक के प्रिलिजिस राइट के अपर क्या आप उसको अलाओ करेंगे नहीं इंडिया में यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट की जुरुत नहीं है यूनिफॉर्म और अगर मुसलिम आउरतों के आपको इतनी फिकर है राकेशिना साप तो आप खुदा के लिए जख्या जाफरी से इंसाफ कर दीजिये ने आप मुझे जवाब दिए मैं आप से फ़ब दिजता हूं जिन लोगों की इसमते लूटी गई है गुद्रात वो उन से इंसाफ कर हलाला जारकंड में बच्छे को आख कल मार कर फेग दिया गया पॉलिस कस्टिडी में आपकी डॉर्मेंट है उस पर नहीं कर रहे हैं उस पर करना चाह रहे हैं यूनिफॉर्म सिविल कोर्ट के नांपर है यह इस सवाल उठा रहे हैं इस मुल्क की आजादी के लिए हमने अप ना खून पसीना बहाया और फंडमेंटल राइट राइट तू रिलिजन एक बहुत बार राइट है जो डिरेक्टिव प्रिंस्पल के उपर है डिरेक्टिव में शराब बंदी है शराब को बंद करिए सम्विधान के भी उपर है पूरी दौलत किसी के पास नहीं चाहिए उसको बंद करिए सम्विधान के भी उपर है राइट तू रिलिजन मैं एक इनको जवाब दे दू जी सर शराब बंदी को और युनिफॉर्म सिविल कोट को आप बराबर रख रहे हैं अंजिना जीन में दो सवाल उप्रिंस्पल है मैं दोनों का जवाब दे तीस से क्ड़ फंडामेंटल राइट है फंडामेंटल राइट पहले है डिरेक्टिव प्रिंस्पल बाद में सुप्रीम कोट का जो फैसला आएगा वो सब को मानना पड़ेगा मगर हुकूमत की साधिश यह है कि आप अगर पाकिस्तान की मिसाल देते हैं जहां पर मस्जिदों में पंबल पाकिस्तान में मनुवात को नाफित किया जाए तो मुझे ज्यादा लंबा समयने चाहिए एक सवाल आपने कहा कि बच्चों की साधी और यह समाजी कुरिती है किसी भी बच्चे की साधी होती है तो कोट में जा सकता हूं को सजा मिल सकती है यह समाजी कुरिती होना और कानूनां तरह से न्याएं मिलना दोनों में बुनियादी अंतर है और एक बात मैं कहा दे रहा हूं एक बात सुन लीजे कि मुस्टिम महिलाओं की मांगा रही 50,000 मुस्लिम महिलाओं ने मांग दी है वेशी साहब महिलाओं को सब्सक्राइब थे सिस्टम करें तो सबसे पहले तुम मैं कुछ कह सकते हूं आरियो माम ती सेकंड दीजे माम अजना जी आज हम चर्चा कर रहे हैं महलाओं के अधिकारों पर हम हिंदूर मुसलमान पर चर्चा नहीं करें नमबर एक नमबर दो आपको जो रिलीजन है आपका वो आपकी परंपरा जो है कि किसी को जलाना है किसी को दफनाना है किसी का इश्राद करना है किसी का चालीसा होगा किसी के बारे ब्रामण होंगे यहां तब का धर्म आ गया लेकिन जहां अधिकारों की बात आती है जिना ज इसमें कई हिंदु मुसल्मान ही नहीं इसमें तो एक याच्च का है जो मुसलिम महलों ने ओट में लगाई और आज कोट उसकी सुन्माई कर रहा है तो हमारे जो मित्र है वो अनवसेक रूप से इसको हिंदु मुसलिम करना चाहिए नहीं चाहते कि लागू हो और इसके पूर पारुकी साथ इसके बाद फॉरण साथ शाहस्तामबर जी क्या आप ओवेसी साथ की बातों से सहमत है कि महलाओं को हतियार बनाकर दरहसल यूनिफॉर्म सिविल कोट की तरफ सरकार बढ़ रही है और क्या ऐसा होना चाहिए बिल्कुल मैं ओवेसी साथ का समर्थन करती और ये एक ड्रामा है केंदर सरकार का मुस्लिम महलाओं के तलाक और निकाह और विरासत ये शरीय मामला है जिसको हमें परसनला बोर्ड ने इस पर ध्यार नहीं दिया जो दारुल कजाओं से महरूम हो गई है वो आदालत जा रही है लेकिन हिंदुस्तान के मुस्लिम करती है और शरीय से अलग नहीं जाएंगी आपने कहां से चुना रहा है किस मुस्लिम महलाओं ने ये कहने का दिकार दिया है 50,000 मुस्लिम महलाओं पर प्रतिक्रियावादी जो सरीयत कानून है उसके एजिस मत बनिए अब एक बार एक बार सभी की आवाज आए एक बार माम जाकिया सुमान नामब्यार जी आपसे मैं पूछना चाती हूँ आप अपनी बात पूरी करें मेरे हिसाब से बात बिलकुल साफ है आज भारत देश में मुसल्मान महिला क्या मांग रही है वो अपने कुरानी अधिकार मांग रही है वो पूछ रही है कि जब कुरान में तीन तलाक नहीं है तो हमारी जिंदगी में तीन तलाक क्यों होता है वो पूछ रही है कि जब अल्ला ने हमारे साथ भेदभाव नहीं किया अल्ला ने हमको बराबर बनाया तो ये मर्द कौन होते हैं हमारे साथ भेदभाव करने वाला सो महिलाएं कुरान में दिये गए अधिकार मांग रही है साथी साथ सम्विधान में नागरिक के तौर पे जो अधिकार दिये गए हैं वो भी मांग रही है और अब वक्त आ गया है कि धर्म के नाम पे जो राजनीती चल रही है और धर्म के नाम पे जो फित्रु सत्ता चल रही है हमारे देश में इसको खतम किया जाए तो इसके साथ इसके साथ उनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो आप इससे सहमत हैं आप मुस्लिम पर्सनल लॉबोर्ड के स्टैंड को चुनौती दे रही है पहली बात मुस्लिम पर्सनल लॉबोर्ड को मैं अपना प्रतिनिती नहीं मानती हूँ बारत के प्रतित नागरी पर्याय होना चाहिए ओसको सायओ करना इसको साथ प्रति अच्छा में वही कह रही हूँ कि लॉव कमिशन ने जो अभी एक कदम उठाया है कि भारत के नादरीकों की इस विशे पे राय मांगी है कि आप बताईए कि क्या ये सही है या वो सही है या वो सही है अब भारत के नादरीक उसमें अपनी राय देंगे यह एदर और का मामला नहीं है अंजना यह जेंडर जस्टीस की बात है यह इक्वालीटी की बात है तिक अपका नजर्या यह है ठीक है आपका यह नजर्या ठीक है एक को सुष्छ चसप के पास मैं जाना चाहती हूँ कमाल फारुकी साथ मेरा सवाल सुनुए सवाल ये है कि एक तो इसी शो पर बैठी एक महिला क्वेश्चन कर रहे है कि मुस्लिम पर्सनल लॉबॉर्ड को मैं अपना प्रते निदी मानती ही नहीं ठीक है इस पर आपका जवाब दूसरी बार मैं चाहती हूं कि जर आप समझाए इस देश को कि लात जूता होता क्या है जिसकी बात आज आपके प्रेस कांफरेंस में की गए लात जूता क्या है लात जूता कैसे करते हैं आप जी मैं दो नो तीनों चीज़ा बतायता हूं पहली बात तो यह है जो नहीं लेकिन आपने शाहिस्ता अंबर की बात का जवाब कर दिया उन्हें जवाब नहीं दिया कि उनकी असी लडाई मुस्लिम पर्सनल लॉज से है या मुस्लिके अॉर्टों को राइट से तीसरी बात यह उन्हें जो कही कि जहां तक उनका तालुख है उन्हें कहा है कि अधिकार होना चाहिए कि चाहे वो इस लॉज में करें या उस लॉज में की अपने अपेan इंडियान मेरी जट का ंंदर जा सकता है जिसको पर कोई लॉज में लॉज में हमस्ब बेट का मूल को जाया वंदग हों जापसर ने पिजिए स्वाब हिंए बासरी ने में ह creature चाहिए हिंम अप से जवाब सुनिए हिम Ausub히 हम ब Però आपका परसेप्शन है हलाला अगर कोई मौल भी कोई आदमी अगर को इस तरह का एगर्मेंट कर रहा है तो वाइड एप इनिच्व है क्योंकि इसलाम ने सिर्फ एक डिस्टेंट पॉसिबिलिटी को पर काम बताया है और हमने अपने वाक्त हमें इतने की इजाज़त देता है मैं चलते चलते बस एक एक छोटा सवाल हो वैसी साब आपसे और शिकान जी करना चाहते हूं विरिंद एक मिनिट हमें वाइन अप करना होगा वैसी साब कुल मिलाकर सवाल ये है जो कि मुझे लगता है उसके मूल तक पहुँचे बिना आगे नहीं बढ़ेंगे क्या हम एक सुलिम समाज में इंटर्नल रिफॉर्म जादा हो रहा है निकाह नामे में बहुत से कंडिशन्स औरत आट कर सकती है वो कॉंट्राक है मैं आप से स्विचना ही कह रहा हूं कि गावर्मेंट मुसल्बानों को खौफ नहीं दे सकती है वो निकाह कबूल है या नहीं कह सकती है लेकिन वो तलाग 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 नहीं कह सकती है अरे महलाओं को बरावर तो मन लेजिए आप सुनेंगे अंजना जी आप प्लीज जल्दी से दर सेकेंड करेंगे अब ज़रा एक बात समझ लीजिए कि मुसल्मानों में जो हनफी है सुने जो हनफी है उनका तलाग देने का तरीख अलग है जो एहल अदीस है जो शिया है वो अलग है आप इसको समझने की जरूरत है हिंदुस्तान के कॉंस्टूशन में जो चीज है वो रहेगी मसला कोट में है पसला बोट कोट को गया है मैं हुकूमत से इतना ही कहना चाहूंगा कि आप एकॉनमी को रिव इसका अंत करना पड़ेगा बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए देखते रहे है आज तक